गुड बॉर्निंग केट्स बच्चो आर यू आल रेड़ी ओके ड्राइंग के लिए सब त्यार हैं बच्चो आज अपन बनाएंगे टेंट ओके अच्छा सब बच्चे अपनी अपनी बुक का पेज नमबर 29 निकाल देजिए ओके ओपन पेज नमबर 29 यहाँ पे आप आज की डेट डालेंगे ओके अब यह पेज बहुत इंट्रेस्टिंग है ठीक है इसमें आप सीखेंगे आज लाइन्स को कैसे यूज करते हैं और इसको इससे आप ये भी जानेंगे कि क्रियोंस को आप कैसे कंट्रोल करके लाइन्स क्रियेट करते हैं पैंसिल को कैसे कंट्रोल करत जाएए चलिए तो मैं आज आपको बताती हूँ how to color that picture ठीक है इसमें बच्चों आप sketch pen का use भी कर सकते हैं लेकिन मेरे पास sketch pen नहीं है आपके पास भी शायद हो सकता है नहीं होंगे इसलिए मैं आपको बताऊंगी crayon से चलिए सबसे पहले आपको यह flag बनाना है flag में आपको आप देख रहे हैं कैसी straight lines दी हुई है तो यहाँ पर आप color filling नहीं करेंगे यहाँ पर आपन lines create करेंगे okay तो देखो madam आपको बताईगी lines create करना आप देखो आपको इसमें मैंने आपको starting में बताए था pencil को control करना है तो आपको lines बनानी है straight lines बनानी है बाहर नहीं निकलना चाहिए बहुत carefully बनाना proper distance maintain करना है like this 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 अगर आपके पास sketch pen है तो यह बहुत अच्छी बात है आप sketch pen से बना सकते हैं यहाँ पर red color अच्छा यहाँ पर भी red color है यहाँ पर straights थी lines straights थी यहाँ पर straights नहीं है यहाँ पर आड़ी line है तो हम यहाँ पर भी बना देंगे lines ठीक है proper lines बनाएंगे आप इस तरीके से proper distance लेके बनाना है आपको यह देखी इस तरीके से ओके यह माडम का इत्ता proper नहीं आया है crayons की वज़े से मैं अब आपको next में और अच्छे से करके बताएंगे ठीक है आपको ऐसे proper distance लेके बनाना है अब next green color है तो आप आप green color से यहाँ पर भी lines बनाएंगे ठीक है इस तरीके से अब next में कौन सा है next में है brown color तो यहाँ पर आप लोग कौन सा color है देखो यहाँ पर दिया हुआ है brown इधर पर brown दिया हुआ है तो यहाँ पर हम लोग brown करेंगे brown से lines बनाएंगे ओके यह देखे line lines बन गई है आप यहाँ पर दिया है कौन सा yellow भी आप yellow या फिर yellow आप यूजर यह वाला color आप यूज़ करेंगे यहाँ पे straights line दी हुई है तो आप यहाँ पे straights बनाएंगे यह देखिए इस तरीकर ओके इधर बे भी straights दी हुई है तो आप आपको straights बनानी है यह देखिए यह straights line बन गई अब next next कौन सा यहाँ पे भी आपको red color करना है red color से बनाएंगे आप यह देखिए इस तरीके से बहुत अच्छे से बनानी है आपको बहुत easy है और कुछ अलग है यह page आपका इसमें आपको line को अब देखो यह बन गया आप next green है यहाँ पे भी red है तो हम इसको भी कर लेते हैं ठीक है यह हो गया अब हम बनाएंगे यहाँ पे हम green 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 यहाँ पर है blue color blue color use करेंगे बच्छों आप लो blue color से lines बनाएंगे ठीक है देखो यह blue color हो गया ओके अब आपना आते हैं उपर उपर कौन सा color है उपर है यलो यलो से देखिए straights line दी होई है चोटी चोटी तो आपको straights line बनानी है ठीक है यह देखो माम कैसे बना रही है ध्यान रखिए देखो कंट्रोल हो रही है आपकी पैंसिल जितनी आपको जब इस पेस दिया है उसके आगया आपकी पैंसिल आपका क्रेओं नहीं बढ़ना चाहिए आपको कलर फिल नहीं करना है इसमें आपको लाइन्स बनानी है ओके यह देखो हो गया यह देखो यलो हो गया अब यहां पर यहां पर आपको कुछ अपने आपसे करना है देखो आपकी पिक्चर में तो स्ट्रेट ब्लू लाइन दे दिये ठीक है लेकिन आप चाहिए तो इसको पूरे को आप ब्लू भी कर सकते हैं और कुछ अलग भी कर सकते हैं जैसे नीचे आपने कलर फुल किया है तो उपर भी यह वाले सेम कलर यूज कर सकते हैं या फिर आप पूरा ब्लू ब्लू यूज तो मैं देखिए मैं क्या कर रहे हूं मैं कुछ अपने दिमाग से कुछ अलग कर रहे हूं ठीक है मैं ऐसे करूँगी आप भी चाहे तो ऐसे कर सकते है या फिर आप अपना कुछ अलग either भी लगा सकते है गा या देखो बच्छो मैंने ये किया अब मैं यहाँ पर भी ब्लू कलर सेम डालूंगी यह देखो अब मैं इधर पर और इधर पर अलग कलर डालूंगी ठीक है तो मैं ले लेती हूँ परपर ओके वालेट कलर डिया मैंने अगर आपके पास वालेट नहीं है तो आप कोई दुसरा कलर भी ले सकते हैं ठीक है यह देखो मैंने इसको फिनिश कर दिया है अब आपको भी अच्छा लगेगा मैंने तो खुब इंजॉई कियो इसको करते हुए यह देखो कितने अच्छे से कुछ अलगी आज मैंने कलर फिलिंग नहीं करी आज मैंने लाइन्स क्रियेट की हैं और आप लोग भी इस पिक् जोप में यह वाला पेज बनाएए और इसमें लेखो